question number 21 इसमें चोर और पुलिस का प्रोब्लम है यह चोर आगे भाग रहा है पुलिस फीचे है ओके चोर का स्पीड गीवन है कितना देर का है चोर का स्पीड चोर का स्पीड है 72 km per hour राइट और पुलिस का स्पीड गीवन है कितना है 90 km per hour तो सबसे पहले तो मिटर पर सेकंड में कमेट कर लेते है 72 into 5 by 18 कितना आजाएगा यह आजाएगा 4 20 मिटर पर सेकंड चोर के स्पीड है 90 into 5 by 18 यह कितना हैगा 25 मिटर पर सेकंड पुलिस की स्पीड है ठीक है अब यहाँ पे एक कंडिशन और दे रहे कि जब मान लो यह इस तरह से भाग रहे है यहाँ पर चोर है ठ ठीक है अब जब चोर इस पॉइंट पर टर्म लेता है मान लो यहाँ पर इस साइड में रोड जा रहा है और वहाँ पर टर्म लेता है और टर्म लेने के बाद 10 सेकंड बाद टन लेने के 10 सेकंड बाद चौर तो यहां पहुंच आईगा मानल लो यह मानल लो यह पॉइडेस है यह इस तो डिस्टेस कितनी हो जाईगी इस तो डिस्टेस की बीच में डिस्टेस निकाल देंगे चोर की speed constant है और time लगा 10 seconds तो distance is equal to क्या जाएगा V into T है जाएगा चोर के लिए चोर यहां से यहां आया ना 10 seconds में तो चोर की speed है 20 और time लगा 10 seconds तो distance कितना travel हो गया चोर ने किता distance travel गया 200 meter यानि इन दोनों के बीच में यह distance है 200 meter clear है अब यह पूचा है कि फुलिस वाला चोर को कँ पकड़ लेगा कि पुलिस वाली syst keeper ज़्यादा है चोर की kum हैं तो sure है कभी कभी नी कभी पुलिस वाला चोर को 25 है तो हम रिलेटिव से करें कैसे है कि अगर मैं इसको रेस्ट पर मान दू क्या करो चोर को रेस्ट पर मान दू तो पुलिस की स्पीड कितनी है अगर चोर को रेस्ट पर मान आओ तो पुलिस की स्पीड 5 होगी कैसे जैसे मान लो इस चोर की गाड़ी पर कोई दूसरा चोर ब 5-20 is equal to 5 meter per second clear police की speed कितनी है 5 meter per second okay और अगर यह rest पर है तो इसको कितना distance travel करना है सिर्फ 200 meter distance travel करना है right 5 meter per second 200 meter distance travel करना है तब यह पकड़ लेगा इसको तो time कितना लग जाएगा time लग जाएगा t is equal to होता है distance upon velocity distance 200 meter velocity है 5 तो कितना जाएगा 40 seconds जैनि 40 seconds के बाद इस turn के 40 seconds के बाद police है जो चोर को पकड़ लेगा अगर आपको किसी भी question का video solution चाहिए तो channel subscribe कीज़े फिर जो भी question हो comment box में question number और chapter number comment कीज़े